नमस्कार रिशी अम्रेट भुटी सेवा संस्तान में एक बार आपका फिर्ट श्रागात है मैं गुरुजी गुवल आज लाए हैं कचनार यह कचनार की छाले, कचनार के पोधे के बारे हम बताएंगे कचनार की छाल, कचनार की फूर और कचनार के पत्ते यह भमूल और बहुत ही उप्योगी औशदि, यह दुल्लब औशदि यह सरीर के किसी भीुप्रकार के बिष्क या बिष्यले तत्तों को बहार निकालने की च्छंता रखता है यह रत को सुद्द करता है, सरीर की गंठमाला, सरीर में कुष्ट्रो, खून को शाप करता है, जिसको बार बार पिशाब आना हो, उस रोग में भी एहकाम आती है, साथ में जिसको जड़ा प्यास लगती हो, उस बीमारी में भी इसका प्योग कर सकते हैं, यह बहुत ही अशु किसी भी प्रकार से कोई भी बीमारी हो, यह उस सब को खतम करने की सामर्थ रखता है, इसलिए से कचिनार कहता है, यह इनसान की सारी बीमारी को काच की तरह निकाल देता है, निकाल देता है सरीर को, बिल्कुल शुद्र कर देता है, यह मल के रास्ते वापेशाप के रास्त से विसेले कत्यों को बाहर कर देता है टाइफाइड या विसेले जुआत या घाव हो जाते हैं शरीर में जो पकने लगते हैं उन सब बीमारियों में इस कचना रखी छालकी पत्ती के फूलों का प्रियोग कर सकते हैं यह बहुत ही अच्यू कोशादी है जी नाश्कार